Hello friends, welcome to the Crack The Book YouTube channel. आज इन तीन मिनटों में हम सीखेंगे कि vlookup formula का इस्तेमाल हम कैसे कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे एक ब्रैकेट देख सकते हैं जिसमें मैंने नेम, एज और इंटरेस्ट के सामने काफ़ी स्टूडेंट के नाम लिखे हैं जिनके एज और इंटरेस्ट इस कॉलम में है। मैं चाहता हूँ कि किसी भी स्टूडेंट का नाम अगर मैं इस कॉलम में फिलअप करूँ तो उसके सामने वाले कॉलम में उसका एज और इंटरेस्ट आ जाए। तो चलो ये हम vlookup के फॉर्मूले से करेंगे। तो पहले उस स्टूडेंट का नाम टाइप करते हैं और उसके सामने वाले फॉर्मूले लगाएंगे। तो इज़ इक्वल टू करके हम शुरू करेंगे vlookup, डबल क्लिक कीजिए। लुकअप वैल्यू में हम इस सेल को सिलेक्ट करेंगे, फिर कॉमा लगाएंगे। अब आया है टेबल एरे। टेबल एरे में हम पूरा टेबल को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आया है कॉलम इंडेक्स। कॉलम इंडेक्स में हमें जो कुछ भी सर्च करवाना है, जो कॉलम उसको सिलेक्ट करें। यहाँ पे देखिए कॉलम नंबर हमें एज दो में है तो हम उसे दो प्रेस करेंगे। उसके बाद कॉमा लगाएंगे। ट्रू और फॉल्स, ये जो डेटा है वो सॉर्टेड है या नहीं, ये सॉर्टेड नहीं है इसलिए हम उसको फॉल्स करेंगे। सिंपली ब्रैकेट ओवर करेंगे और एंटर करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि उसके सामने उसकी एज आ गई है। तो अब इस सेल में हम वापस से वही FORMULA लगाते हैं, is equal to V lookup करते हैं, इसमें डबल क्लिक करते हैं। फिर से लुकअप वैल्यू में हम इस सेल को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम फिर से कॉमा लगाएंगे। टेबल एरिया में हम फिर से वही का वही सिलेक्ट करेंगे। अब हम कॉलम इंडेक्स में चाहते हैं कि इंटरेस्ट सर्च करें, यानी कि हम तीन नंबर लगाएंगे। तो हम कॉलम इंडेक्स में लिख देंगे तीन, फिर से हम कॉमा करेंगे, इसको फिर से फॉल्स कर देंगे, ब्रैकेट ओवर करेंगे और देख लीजिए उसका इंटरेस्ट अभी सामने आ गया है। तो अब हम दूसरा नाम ट्राई कर रहे हैं। अभी लिखता हूँ मैं यहाँ पे हार्दिक। तो देख लीजिए उसका एज और इंटरेस्ट सामने आ गया है। चलो थोड़ा सा और एडवांस बनाते हैं। अब बारी बारी से हमें नाम टाइप ना करना पड़े इसलिए हम कुछ ऐसा करते हैं कि एक ही क्लिक में किसी भी स्टूडेंट का नाम यहीं पे आ जाए। तो हम कैसे कर सकते हैं, तो इसके लिए हम डेटा वैलिडेशन करेंगे। तो इस कॉलम को हम सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से डेटा में जाएंगे, यहाँ पे डेटा वैलिडेशन में जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे हम लिस्ट सिलेक्ट करेंगे। यहाँ से हमें सोर्स में सिलेक्ट करना है ये पूरे का पूरा नाम। उसके बाद यहाँ पे ओके कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पूरा लिस्ट अब आ गया। अब जिस किसी के भी स्टूडेंट का सर्च करना है सिर्फ क्लिक कीजिए, उसके सामने उसकी वैल्यू आ जाएगी। तो इस तरीके से आप काफ़ी अच्छी तरीके से कुछ भी बना सकते हैं अपनी तरीके से और इसको इस्तेमाल में ले सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। Thank you. जय हिंद, जय भारत।